क्या आप जानते हो कि न्यूक्लियर सबमरीन को कभी रिफ्यूलिंग की जरूरत नहीं पड़ती? यानी कि वो लगातार 25 सालों तक भी पानी के अंदर रह सकती है बिना किसी फ्यूल डाले। नॉर्मली दो तरह की सबमरीन होती है, एक जो डीजल से चलती है और दूसरी वो जो न्यूक्लियर पावर से चलती है। डीजल सबमरीन 50 लाख लीटर डीजल में जितना चलती है उतना न्यूक्लियर सबमरीन सिर्फ चार किलो यूरेनियम में चलती है, इसलिए इन्हें इंजीनियरिंग का मास्टरपीस भी कहा जाता है। और तो और इन सबमरीन में ना तो कभी ऑक्सीजन की कमी होती है और ना ही पीने का पानी, क्योंकि सब कुछ इसके अंदर ही बनता रहता है। ऐसे ही science वीडियो के लिए science जोन को फॉलो करें।